हलो दोस्तों नवस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चनल ओल्वी जेफेक्स पर दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे हम फ्री में ओडियो एडिटिंग या ओडियो रिकॉर्डिंग करते हैं की सचर्फ करmeंती सब्सक्राइब करते हैं अपको कम इस देख सकते हैं और आप यह देख सकते हैं कि यहां पर हमारे पास में अलग-अलग option आपके इस टाइप से आ गए है यहां से यह देखिए यह audio city free download का option आ गया है आप यहां से इस पर click करेंगे simply यह देखिए click करते ही आप क्या देखते हैं यह आपके सामने page एक open हो जाता है यहां से आप facebook sign करना चाहते हैं यह normally अगर आप download करना चाहते हैं वह भी कर सकते हैं यह देखिये हैं अफज हम यहां पर click करदेगे तो यह download होना चालू हो जाएगा यह देखिए हमने यहाँ पर किलिक कर दिया और किलिक करती आप यह देख सकते हैं कि आपका यह option आगया है और इस तरह से इसका icon बनेगा audio city का यहाँ पर यह देखिए जैसी मैं यहाँ पर किलिक करूँ यह देखिए आपका download होना चालू हो जाएगा अब आप देख सकते हैं कि डाउनलोड होना हमारा चालो हो गया है तो इस तरह हम इसको डाउनलोड कर सकते हैं इसको हमने पहले से जो ओडियो रिकॉर्डिंग की हुई है अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इसमें ओडियो एडिटिंग हम कैसे करेंगे यह recording कैसे करेंगे, आप देख सकते हैं, यहाँ पर फाइल में एक new का उप्सन होता है, यह वाला, यहां से हम क्या करेंगे, new file उपन करेंगे, यह देखिए, अब हमने new file यहाँ पर उपन कर लिया तो आपके पास में जो ये बटन होता, य वाला बटन दोस्तो ये होता आपका recording mode इस recording mode से क्या होता, जयसे आप इस पर प्रेस करते ही ये देखिए, मैं याप आपको प्रेस करके दिखा रहा हूँ, ये देखिए अब यहाँ पर जैसी हमने प्रेस किया है मैं जो जो भी आप से बात कर रहा हूँ वो आटोमेटिक इसमें रिकॉर्ड होना चालो हो गई है यह देखे अब मैं बोलने जा रहा हूँ दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल ऐ्ल्ट फाक्स पर आप यह देक सकते हैं यहां पर आपकी रिकॉर्डिक चालो हो गई है यह पूरा आप देख सकते है यहां पे हमारे पास में क्या ह३ह हुता है यह आपका होता फूर्प बटन हो दोस्तो अगर आप इस फूर्प बटन पर कlyder करते हैं तो यह आपकी audio stop हो जाएगी और यह होता है आपका पॉज बटन यह पॉज बटन आपको क्यों होता है कि अगर आप पॉज बटन के थुरू यहां से आप पॉज कर देंगे तो यह देखिए आपकी recording पॉज होगी है यानि कि आप बीच में कोई बात करना चाहते हैं कुछ करना चाहते हैं तो आप यहां पर रूख सकते हैं और इस पर अगर आप दुबारा प्रेस कर देते हैं इसी बटन पर तो यह आपकी फिल प्ले होना चालो हो जाएगी अब देखिए मैं यहां से आपको छोटे से इस बटन से जाके में बीच वाले बटन मोड से इसको स्टॉप कर देता हूं यह देखिए यह स्टॉप कर दिया मैंने अब क्या आपकी ओडियो स्टॉप होगी यानि कि आपकी ओडियो स्टॉप होगी है तो दोस्तों कल मैं आपको बता हूंगा कि कैसे हम इस ओडियो को एक्सपोर्ट करते हैं और कैसे हम इसका यूज करते हैं तो दोस्तों नमस्कार आज के लिए बस इतना ही आप देखते रहे हमारे यूटूब चैनल और वीजेफेक्स आगे दोस्तों मैं आपको बताता रहूंगा और यह भी बता हूंगा कि हम फोन के द्वारा बड़े PC को ना लेकर छोटे ही फोन से हम कैसे एडिटिंग कर सकते हैं आए जाने अगले एपिसोड में तो दोस्तों नमस्कार